अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम आपके यूनिट नंबर टू का लेसन नंबर थ्री पढ़ने जा रहे हैं और उसको हम स्टार्ट कर रहे हैं जो कि है components of literature for children. So ये एक्चुअली तमाम कंपोनेंट्स जो हम पढ़ने जा रहे हैं ये हर किस्म के लिटरेचर के हैं, बच्चों के भी, बड़ों के भी, तो लेकिन हम इसको स्पेसिफिकली बच्चों के कॉन्टेक्स्ट में देखेंगे। सबसे पहला कंपोनेंट जो हम बच्चों का हम लिटरेचर का पढ़ेंगे उसका नाम है genre, और वो क्या है? Uh, genre in literature are categories of writing recognized for their patterns of organization, styles and effect on readers. Uh, genre से हमें ये पता चलता है कि जो स्पेसिफिकली कहानी लिखी गई है uh, इसमें किस किस्म के पैटर्न्स हैं और uh, इसमें किस किस्म का राइटिंग स्टाइल है, इसमें कैरेक्टर्स कैसे काम कर रहे हैं, सेटिंग कैसे हुई हुई है, सीन कहाँ पे है और वो किस किस्म का इफ़ेक्ट करता है रीडर के ऊपर। सो, इससे पहले आप जितनी भी स्टोरीज़ के बारे में पढ़ चुके हैं, जैसे कि वो साइंस फिक्शन थी, जैसे कि वो एडवेंचर था, जैसे कि वो रियल लाइफ स्टोरीज़ थी, फोक टेल्स थी या फेरी टेल्स थी, ये तमाम की तमाम जॉनराज हैं। सो, हमने सुना हुआ है कहानियों के बारे में। जब हम किसी भी कहानी को पढ़ते हैं तो वो कहानी हमें क्या बताती है और हमें उसके जॉनरा कैसे पता चलता है। हमें कहानी पढ़ के पता चल जाता है कि ये सच्ची कहानी है, रियल लाइफ कहानी है या एक फिक्शन है जिसका रियल वर्ल्ड से, रियल लाइफ से कोई ताल्लुक नहीं है। क्यों? क्योंकि उसके अंदर कुछ ऐसे कैरेक्टर्स मौजूद होते हैं जो कि रियल लाइफ में हमें नज़र नहीं आते। कहानी पढ़ के हमें पता चल जाता है ये फैंटेसी है, आइए किसी एक फैंटेसी वर्ल्ड के बारे में बताई गई है, इसके अंदर कोई मैजिकल चीज़ें हैं, इसके अंदर कोई मैजिकल टर्म्स हैं या कुछ ऐसे कैरेक्टर्स हैं जो कि ज़िंदा नहीं होते पर वो इंसानों की तरह बोल रहे हैं, या they are real characters. ये ऐसा ही होता है ज़िंदगी में। कहानी पढ़ के हमें पता चल जाता है कि ये एक फ़नी कहानी है या इस कहानी को पढ़ के डर लग रहा है, it is a scary story. So human है, उसके अंदर एनिमल करेक्टर हैं, उसका ड्रामेटिक प्लॉट रिपीट हो रहा है बार बार या उसके अंदर कोई एक्शंस मौजूद हैं। तो ये तमाम जो इन्फॉर्मेशन जब हम कहानी पढ़ते हैं तो वो हमें बताती है कि इस कहानी का genre क्या होगा। So we rely upon a set of categories to recognize when uh, you are observing uh, के रूल्स क्या हैं, what we can expect to happen as well as not to happen. Genre से हमें ये पता चलता है कि अगर ये एक फ़नी कहानी है तो उस फ़नी कहानी के अंदर क्या चीज़ होगी और क्या चीज़ नहीं होगी। अगर ये एक फ़ैंटेसी कहानी है तो फ़ैंटेसी कहानी के अंदर कौन कौन से एलिमेंट्स मौजूद होंगे और कौन से एलिमेंट्स मौजूद नहीं होंगे। अगर ये साइंस फिक्शन है तो साइंस फिक्शन के अंदर ज़रूर कोई साइंस की चीज़ होगी, डेफिनेटली जो साइंस से रिलेटेड, टेक्नोलॉजी से रिलेटेड होगी और उसका इंसानों के ऊपर या हमारी दुनिया के ऊपर असरात ज़रूर होंगे। और अगर ये साइंस फिक्शन नहीं है तो ये साइंस फिक्शन क्यों नहीं है? तो बुनियादी तौर पे जब भी हम कोई कहानी पढ़ते हैं उसके अंदर ऐसे ऑर्गेनाइजेशन, ऐसे पैटर्न्स मौजूद होते हैं, ऐसे स्ट्रक्चर्स मौजूद होते हैं जो हमें बताता है कि ये कहानी ये है पर ये नहीं है।
आज जो जॉनरास हमें बच्चों के लिटरेचर के अंदर मिलते हैं उसके अंदर फॉक टेल्स आ जाती हैं, आपका ट्रेडिशनल लिटरेचर आ जाता है, बहुत सी पोइट्री आती है, आपका रियलिस्टिक फिक्शन आता है, फैंटेसी भी आता ही है, हिस्टोरिकल फिक्शन भी आता है और हिस्टोरिकल रियल इवेंट्स की कहानी भी आ जाती है, बायोग्राफीज़ भी आ जाती हैं और इंफॉर्मेशन बुक्स भी मौजूद होती हैं जिसमें रियल और बिल्कुल फैक्ट्स जो होते हैं वो मौजूद होते हैं डिफरेंट चीज़ों के बारे में। सो, जब हमें किसी भी कहानी का जॉनरा पता होता है तो हमें ये भी पता होता है कि हम क्या एक्सपेक्ट करने जा रहे हैं। डेफिनेटली फेरी टेल्स एक जॉनरा है। जब आपको पता चलेगा कि ये कहानी फेरी टेल्स है तो आपको पता होगा इस कहानी के अंदर आपको क्या क्या चीज़ें मिलेंगी और क्या क्या होने जा रहा है। उसमें मैजिक भी होगा, उसके अंदर डेफिनेटली विजर्ड्स भी होंगे, उसके अंदर कोई किंग भी होगा, उसकी फैमिली भी होगी और उसके अंदर बहुत सी मैजिकल इंपॉर्टेंट चीज़ें होंगी, कॉन्फ्लिक्ट्स भी होंगे। तो you can easily guess once you know the genre कि इसके अंदर क्या चीज़ें होंगी और क्या चीज़ें मौजूद नहीं होंगी। Last but not the least important चीज़, जब हम बच्चों के लिटरेचर में देख रहे होते हैं तो पिक्चर बुक बहुत इंपॉर्टेंट बुक्स हैं और हमारे पास दो साल से क्या बल्कि जब बच्चा पैदा होता है ज़ीरो से लेकर आठ साल की उम्र तक के लिए बेहतरीन पिक्चर्स बुक अवेलेबल हैं और पिक्चर बुक्स जॉनरा नहीं है। आप पिक्चर बुक्स जो हैं वो किसी कैटेगरी में फॉल नहीं करती, ना वो फोक टेल्स हैं ना रियलिस्टिक हैं और इनडायरेक्टली ये पिक्चर बुक हर कैटेगरी में भी फॉल कर रही होती हैं। तो हम इन पिक्चर बुक को ये कहते हैं कि ये फॉर्मेट है, it's not a genre.